हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर नीलम आपका अपने चैनल स्टडी एंड रिसर्च में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम जो सॉल्व करने जा रहे हैं आ, ये है एनटीए यूजीसी नेट का पेपर जो कि जून 2011 में हुआ था। आ, वैसे इसे एनटीए का हम नहीं कह सकते हैं क्योंकि ये ओल्ड पेपर है, ये तो बाद में जाकर एनटीए एग्ज़ाम लेना आ, शुरू किया है। तो ये यूजीसी नेट का पेपर हम कह सकते हैं। तो चलिए इस पेपर को हम सॉल्व करना शुरू करते हैं। और इस तरह का वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आसानी से आपको मोबाइल पर मिल सके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं पेपर्स की ओर। यहाँ पर कुल 50 क्वेश्चंस दिए गए हैं और जिन्हें हमें सारे के सारे सॉल्व करने हैं। तो चलिए सॉल्व करते हैं। एक शोध पत्र शोधकर्ता की रिपोर्ट होता है जिसका आधार होता है। तो जिसका आधार होता है, इसमें जो करेक्ट आंसर बनेगा वो बन जाएगा सी वाला, प्राथमिक और द्वितीय आंकड़ों आंकड़े आंकड़ा दोनों ही। तो एक शोध पत्र शोध कार्य की रिपोर्ट होता है जिसका आधार होता है प्राथमिक और द्वितीय आंकड़ा दोनों ही, उसी आधार पर शोध होता है। आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, न्यूटन ने गति के नियम के तीन मूल सिद्धांत प्रस्तुत किए। उनके इस शोध को वर्गीकृत किया गया है। तो ये शोध जो वर्गीकृत किया गया है वो होगा मूलभूत शोध के रूप में। सी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट आंसर होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर थ्री, विशेषज्ञों का ज्ञान के एक विशिष्ट क्षेत्र से संबंधित वर्ग एक स्थान पर एक नए पाठ्यक्रम के पाठ्य विवरण तैयार करने के लिए एकत्रित हुआ। इस प्रक्रिया को कहा जाता है। तो ये जो प्रक्रिया है वो कहलाती है सम्मेलन या कॉन्फ्रेंस भी इसको बोलते हैं। एक बार क्वेश्चन फिर से हम पढ़ लेते हैं कि हमारा करेक्ट है क्या। विशेषज्ञों का ज्ञान के एक विशिष्ट क्षेत्र से संबंधित वर्ग एक स्थान पर एक नए पाठ्यक्रम के पाठ्य विवरण तैयार करने के लिए एकत्र हुआ। इस प्रक्रिया को कहा जाता है सम्मेलन या कॉन्फ्रेंस। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, शोध कार्य करने की प्रक्रिया में परिकल्पना को सूत्रबद्ध करने के पश्चात। तो परिकल्पना को जब हम सूत्रबद्ध कर लेते हैं तब हम करते हैं शोध उपकरणों का चयन। तो इसका इसके बाद का जो चरण आता है शोध उपकरण का चयन।
आगे है, यहाँ पर जो है पैरा दिया हुआ है जिसमें हमें उत्तर देना है। पाँच से दस के जो क्वेश्चन है इसी पैरा पर आधारित किए गए हैं। तो इस पैरा को हम पढ़ लेते हैं, उसके बाद इसके उत्तर को जानते हैं। सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है, सभी इतिहासकार ग्रंथ चाहे वो निजी पत्र, सरकारी अभिलेख या पल्ली जन्म सूची या कुछ भी हो, के निर्वाचक होते हैं। अधिकांश प्रकार के इतिहासकारों के लिए स्वयं ग्रंथों को छोड़कर अन्य किसी को समझना आ, किसी को समझने का यह सिर्फ आवश्यक माध्यम है। फिर है, यहाँ पर आते हैं, जैसे कि राजनीतिक कार्यवाही या ऐतिहासिक प्रवृत्ति, जबकि बौद्धिक इतिहासकार के लिए उसके चयनित ग्रंथ को ही पूर्णतया समझना पूछताछ का लक्ष्य होता है। निस्संदेह बौद्धिक इतिहास अन्य विषय जो अपने ही उद्देश्य के लिए ग्रंथों का आदतन निर्वाचन कर रहे हैं और तर्कण जो निष्कर्ष को दिखावटी रूप से क्षेत्र के साथ जोड़ती है पर फोकस करके निष्कर्ष निकालने को विशेषतः प्रवृत्त होता है। इसके अतिरिक्त संबंधित उपविषय क्षेत्र के साथ सीमाएँ बदल या खिसक रही हैं और अस्पष्ट हैं। कला का इतिहास और विज्ञान का इतिहास दोनों कुछ स्वायत्तता का दावा करते हैं, आंशिक रूप से इसीलिए क्योंकि उन्हें विशेषित तकनीकी कौशल की जरूरत है, परंतु दोनों को व्यापक बौद्धिक इतिहास के भाग के रूप में भी देखा जा सकता है। जैसा कि स्पष्ट होता है जब हम ब्रह्म ब्राह्मण की धारणाओं धारणाओं सॉरी ब्रह्मांड की ब्रह्मांड की धारणाओं और आ, कालिक नैतिक आदर्शों आदेशों के बारे में ज्ञान के सर्वसामान्य स्टॉक के बारे में विचार करते हैं। एक मिनट। विचार करते हैं सभी इतिहासकारों की तरह से बौद्धिक इतिहासकार विधि विधियों का उत्पादक होने के बजाय उनका उपभोक्ता होता है। उसकी विशिष्टता विगत काल के उस पहलू जिस पर वह प्रकाश डालने की कोशिश कर रहा है में स्थित है और प्रमाण के समूह या तकनीकों के समूह का एकमात्र स्वामित्व होने में स्थित नहीं है। यह कह लेने के बाद यह जरूर प्रतीत होता है कि बौद्धिक इतिहास का नाम गलत फहमी के अनानुपातिक भाग को आकर्षित करता है।
आगे देखते हैं आगे का पैरा। फिर यहाँ से है, यह कहा जाता है कि बौद्धिक इतिहास किसी ऐसी चीज का इतिहास है जिसे कभी महत्व नहीं दिया जाता था। राजनीतिक इतिहासकारों के ऐतिहासिक स्वामित्व पर दीर्घकालीन प्रभुत्व एक प्रकार की विषय शक्ति, अनकही धारणाओं की सत्ता और उनके प्रयोग का ही वास्तव में महत्व था, को जन्म देता है। इस दावे से पूर्वग्रह सबलित हुआ कि राजनीतिक कार्यवाही वास्तव में कभी भी उस सिद्धांत या विचारों जो ज़्यादा फ्लैट फ्लैप डुल डुलडल थे का परिणाम नहीं थी। इस धारणा की बपौती अभी भी इन अपेक्षित विचारों की प्रविष्टि में दृष्टिगोचर होती है कि इसे पहले की राजनीतिक वर्ग को बौद्धिक साक्षात्कार के योग्य समझ, समझा जा सके, उसे अनुज्ञापत्र प्राप्त हो। मानो इसके कुछ कारण हैं कि क्यों कला या विज्ञान, दर्शन शास्त्र या साहित्य का इतिहास दलों या संसदों के इतिहास की तुलना में दिलचस्पी और महत्व है। शायद हाल ही के वर्षों में इस फिलिस फिलिस फिलिस्तीनिज्म, एक मिनट, यह दिख नहीं रहा है, फिलिस्तीनिज्म है, हाँ, विषय शक्ति की दर्पण प्रतिछाया इस दावे में ज़्यादा सर्वमान्य रही है कि किसी के विचार विविधता अभिव्यक्ति के अथवा दुनियादारी के हैं का कोई महत्व है, मानो यह मानो वह सिर्फ अल्पसंख्यक वर्ग के विचार हैं। निम्न प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो यहाँ तक तो पैरा था, कहीं कहीं हो सकता है फ्रेंड्स मिस्टेक भी हुई हो क्योंकि कुछ वर्ड्स काफ़ी टिपिकल हैं इसमें। आगे चलते हैं, तो आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं अगर कहीं मिस्टेक मेरे से हो गई है तो। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। बौद्धिक इतिहासकार का लक्ष्य निम्न में से किसे समझने का होता है? तो <coughs> एक मिनट, तो जो समझने का होता है वो हो जाएगा बौद्धिक इतिहासकार का लक्ष्य निम्न में से किसे समझने का होता है? तो उसे उसे अपने विषय ग्रंथ का होना चाहिए, यानी ए ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट होगा। आगे है, बौद्धिक इतिहासकार किसे एकमात्र स्वामित्व का दावा नहीं करता है? तो एकमात्र स्वामित्व का जो दावा, एकमात्र एक मिनट। तो इसका जो आंसर हो रहा है करेक्ट वो हो जाएगा प्रमाण का कोई भी संग्रह, बी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट होगा। फिर आगे है, बौद्धिक इतिहास के बारे में गलतफहमी किससे उत्पन्न होती है? तो यह उत्पन्न होती है तकनीकों का समूह। इसमें ए ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। विषय सख्तवाद यानी फिलिस्तीनिज्म क्या है? तो विषय सख्तवाद के बारे में पूछ रहा है, ये हो जाएगा डी ऑप्शन। यह धारणा की सत्ता और उसके प्रयोग का महत्व होता है। फिर है ब्रह्मांड की धारणाओं या कालिक नैतिक विचारों का ज्ञान किसके अंश के रूप में निकाला जाता है? तो किसके रूप में निकाला जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर बन रहा है वो हो जाएगा डी वाला, बौद्धिक इतिहास के रूप में। नेक्स्ट है, अच्छा इसमें ये ध्यान रखिएगा, ये मैंने डब्लू सीरीज का लिया है, अगर आपके पास डब्लू सीरीज है तो ये आराम से मैच हो जाएगा आपको। आ, इसमें अलग-अलग सीरीज होती है, तो ये डब्लू सीरीज का पेपर है। क्वेश्चन नंबर टेन है, <coughs> विविध अभिव्यक्ति के बारे में किसी के विचारों का कोई महत्व नहीं है, मानो वो विचार अल्पसंख्यक वर्ग के हैं, यह दावा किसके लिए है? तो यह दावा है फिलिस्तीन, ये हो जाएगा फिलिस फिलिस्तीनिज्म की दर्पण प्रति छाया। डी ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट होगा। आगे देखते हैं यहाँ पर, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन हो गया है यहाँ पे। लोक संचार सहज हो जाता है, तो कब सहज हो जाता है? तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा ये सी वाला हो जाएगा, ज्यादा सुविधाजनक संचार के अंदर। नेक्स्ट है, सोच विचार तथा संदेशों को वाचिक अवाचिक चिन्हों में रूपांतरित करना क्या कहलाता है? वाचिक और अवाचिक की बात कर रहा है, ये कहलाता है कूट लेखन। सी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट हो जाएगा। प्रभावपूर्ण संचार को कैसा सहायक वातावरण चाहिए? तो प्रभावपूर्ण संचार को जो वातावरण चाहिए वो चाहिए बहुसांस्कृतिक वातावरण। डी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट हो जाएगा। आगे है, संचार की प्रक्रिया में संख्यात्मक आंकड़ों के संप्रेषण में मुख्य रुकावट होती है। तो जो इसमें आ, संचार की प्रक्रिया में मुख्य रुकावट की बात कर रहा है वह होता है कूटबद्ध करने की योग्यता, यानी इसमें डी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, कूटबद्ध करने की योग्यता।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्रेक्षित होने पर संस्थानिक रूढ़िवाद धारणाएँ बन जाती हैं। संस्थानिक धारणाओं की बात कर रहा है, इसमें हो जाएगा विश्वास या दृढ़ दृढ़ धारणा। डी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट होगा। आगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जनसंचार में चयनात्मक अवबोध, अवबोधन प्रापक की पर निर्भर करता है। तो यह जो निर्भर करता है वह निर्भर करता है प्रवणता, यानी बी ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट होगा। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, शब्दों के युग्म अंश हर के बीच संबंध निर्धारित करें और फिर निम्नलिखित में से शब्दों के युग्म का चयन करें जिस जिसका उपयुक्त उपयुक्त जैसा संबंध है। इसमें से युग्म का चुनाव करना है, तो इसमें जो सही होगा तो इसका जो करेक्ट आंसर बन रहा है फ्रेंड्स वो डी वाला बन रहा है, भाज्य और भाजक। इसमें डी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। आगे चलते हैं, यहाँ पे है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, इसमें A is equal to five, B is equal to six और C is equal to seven, D is equal to eight इत्यादि। तो निम्नलिखित अंक आ, किस किसके लिए हैं? तो ये अंक दिए गए हैं और हमें बताना है। ये इसका जो करेक्ट आंसर दे रहा है वो हो जाएगा मोपेड, मोपेड, यानी बी ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट हो रहा है, moped M O P E D. मैं आंसर की से बता रही हूँ आपको, इसका आंसर होगा ये वाला बी ऑप्शन। आगे है, तेल की कीमत में 25 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। यदि खर्च नहीं बढ़ाया जाता है, बढ़ाया जा सकता है तो उपभोक्ता में कमी और मूल उपभोक्ता के बीच अनुपात है। तो क्या अनुपात है? तो जो अनुपात है वो हो जाएगा सी, एक अनुपात पाँच का। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्न अनुक्रम में से ऐसे कितने आठ के अंक हैं जिनके पहले पाँच का अंक हो और बाद में तीन का अंक ना हो? तो ध्यान रखिएगा ना हो की बात कर रहा है, आप चेक करके देख लीजिए। इसमें होगा आंसर फोर, ए ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट होगा।
यदि आयत को वृत्त कहा जाए, ध्यान रखिएगा, आयत को वृत्त कहा जाए, वृत्त को बिंदु, बिंदु को त्रिभुज और त्रिभुज को वर्ग कहा जाए तो चक्र का आकार, तो चक्र का आकार होगा, क्या होगा इसका आकार? वो हो जाएगा बिंदु होगा, यानी सी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट होगा। भारत में फसलों के मानकीकृत वर्गीकरण में विभिन्न फसलों के वितरण, वितरण के मानचित्र के लिए निम्न में से कौन सी विधि सर्वोत्तम, सर्वोचित है? तो जो सर्वोचित है वो आती है इसमें पाई चित्र, ये हो जाएगा ए वाला, 25 का ए करेक्ट होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 26, निम्न में से कौन सा आंकड़ों के वर्गीकरण की विधि में सम्मिलित नहीं है? तो जो वर्गीकरण में सम्मिलित नहीं है वो हो जाएगा स्थानिक, सी ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट होगा। निम्न में से कौन सा आंकड़ों का स्रोत नहीं है? तो आंकड़ों का जो स्रोत नहीं है वो हो जाएगा न्याय दर्श, न्याय दर्श सर्वेक्षण, यानी डी ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट होगा। यदि कथन कुछ व्यक्ति निर्दयी होते हैं सही नहीं है तो निम्न में से कौन से कथन सही हैं? तो इसमें जो कथन दिए गए हैं, आ, कथन भी पढ़ लेते हैं। नंबर वन है सभी व्यक्ति निर्दयी हैं, और दो है कोई व्यक्ति निर्दयी नहीं है, तीन है कुछ व्यक्ति निर्दयी नहीं है। तो इसमें हमारा करेक्ट जो ऑप्शन बन रहा है वन वाला और टू वाला। तो इसके अकॉर्डिंग नीचे देखते हैं हमारा जो आंसर बनेगा वो बन जाएगा बी वाला। आगे है एक अष्टांक, अष्टांकक निकाय में निम्न चिन्ह होते हैं। तो कौन कौन से चिन्ह आते हैं? वो आते हैं जीरो से सेवन तक। ए ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा। फिर यहाँ पे दिया है चिन्हित प्रणाली, परिमाण प्रणाली में माइनस नाइन फिर पावर टेन दिया हुआ है का द्विआधारीय समतुल्य। तो ये तो बाइनरी सिस्टम है, इसमें इसको निकालने का है। पहले के क्वेश्चन में आते थे बाइनरी, लेकिन इस समय तो नहीं आ रहे हैं। तो वैसे आंसर इसका जो दिया है वो डी होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। आगे देखते हैं।
इंटरनेट इंटरनेट की भाषा में डीएनएस का अर्थ है। तो डीएनएस का अर्थ होता है डोमेन डोमेन नेम सिस्टम, यानी बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। एच टी एम एल इंगित करता है, तो यह इंगित करता है हाइपर टेक्स्ट मा, मार, मार्कअप लैंग्वेज, तो ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। निम्न में से कौन सा लेन का प्रकार है? तो लेन का जो प्रकार माना जाता है वो माना जाता है इथरनेट। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। निम्न कथनों में से कौन सा सही है? तो इसमें से जो करेक्ट है उसकी पहचान हमें करनी है। ये इसमें जो सही होगा वो हो जाएगा सी वाला, सी ओ एस एक स्मार्ट कार्ड प्रचल, प्रचलन प्रणाली है। गंगा कार्य योजना प्रारंभ की गई थी, तो गंगा कार्य योजना जो प्रारंभ की गई थी वो की गई थी 1986 में। ए ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। भारत के शक्ति खंड में भाग की दृष्टि से ऊर्जा के स्रोत का सही क्रम, तो जो इसमें सही क्रम है वो हो जाएगा बी वाला, तापीय, जलीय, न्यूक्लियर और वायु। ये करेक्ट क्रम है इसका। पेयजल में उचित से अधिक मात्रा में होने पर क्रोमियम एक संदूषक के रूप में कार संदूषक के रूप में कारक होता है। तो जो कारक होता है वो हो जाएगा चर्म स्नायु संबंधी समस्या। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। शीतकालीन धूम कोहरा के प्रमुख पुरोगामी होते हैं। तो जो पुरोगामी माने जाते हैं वो हो जाएगा S two O, S two नहीं, एस ओ टू एवं कार्बोहाइड्रेट। सी ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट होगा। तात्क्षणिक बाढ़ फ्लश फ्लड घटित होती है जबकि, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन बन रहा है वो हो जाएगा ए वाला, समवा संवहनिक दृष्टि कन्वेटिकवली से अस्थिर होता है तथा उसमें यथेष्ट वायु प्रतिबल शीयर होता है। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा।
आगे है, भारत के महानगरों में वायु प्रदूषण का प्रमुख स्रोत है। तो जो प्रमुख वायु का है, प्रदूषण का है, वो जगह परिवहन खंड, सेक्टर। ये ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। भारत का पहला खुला विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थापित हुआ? तो जो पहला स्थापित हुआ था वो हुआ था आंध्र प्रदेश में। फ्रेंड्स, अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। एक बार वीडियो अपलोड होने के बाद उस वीडियो में तो कुछ नहीं किया जा सकता है, लेकिन अगर कोई मिस्टेक होती है तो मैं उसे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर राइट कर दूँगी। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वैसे मैंने पूरी सावधानी रखी है कि कहीं भी किसी तरह का मिस्टेक नहीं हो। भारत में अधिकतर विश्वविद्यालय का वित्त पोषण है, तो वित्त पोषण है ये हो जाएगा सी वाला, विश्व विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर 43, निम्न में से कौन सा संगठन भारत में तकनीकी तथा प्रबंध शिक्षा की गुणवत्ता की देखरेख करता है? तो जो देखरेख करता है वो है ए आई सी टी ई, यानी सी ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट होगा। फिर क्वेश्चन नंबर 44, नीचे दिए गए कथनों को पढ़िए और उस कथन को पहचानिए जिसमें प्रकृति न्याय निहित है। तो प्रकृति न्याय निहित है, तो इसमें जो करेक्ट आंसर बन रहा है वो हो जाएगा बी वाला, न्याय में देरी न्याय से वंचित रखने के समान है। मैं अदर ऑप्शन नहीं पढ़ी हूँ फ्रेंड्स, इसमें जो करेक्ट है वही मैं पढ़ रही हूँ केवल। आप वीडियो पॉज करके और भी ऑप्शंस पढ़ सकते हैं। भारत का राष्ट्रपति, तो भारत का राष्ट्रपति आ, सरकार का मुखिया है। बी ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट होगा। निम्न में से कौन भारत के राष्ट्रपति की इच्छा पर्यंत पद पर रहता है? तो इच्छा पर्यंत रहता है तो वो हो जाएगा भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक। बी ऑप्शन करेक्ट होगा। यहाँ पे दिया हुआ है जो क्वेश्चन वो दृष्टि विकलांग अभ्यर्थियों के लिए नहीं है। तो यहाँ देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 47 से 49 तक इसे हमें सॉल्व करना है। इसमें तीन वृत्त ए, पी तथा एस एक दूसरे को काटते हैं। ये वृत्त ए कलाकारों का, यहाँ देखिए मैं स्क्रीन छोटा कर देती हूँ, ए कलाकारों का, वृत्त पी प्राध्यापकों तथा वृत्त एस खिलाड़ियों को प्रदर्शित करते हैं। तो चित्र में सभी क्षेत्रों को ए ए से एफ़ से चिन्हित किया गया है। तो देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, कौन सा क्षेत्र उन कलाकारों को प्रदर्शित करता है जो ना तो खिलाड़ी है और ना ही प्राध्यापक? तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो सी वाला हो जाएगा। आप इसे पेपर पेन से सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, कौन सा क्षेत्र उन प्राध्यापकों को प्रदर्शित करता है जो कलाकार तथा खिलाड़ी भी हैं, यानी कलाकार भी हैं और खिलाड़ी भी हैं। तो इसमें जो हो जाएगा वो ए वाला हो जाएगा। कौन सा क्षेत्र उन प्राध्यापकों को प्रदर्शित करता है जो खिलाड़ी तो हैं किंतु कलाकार नहीं हैं? तो इसमें जो हमारा ऑप्शन करेक्ट होगा वो हो जाएगा सी वाला, यानी सी। फिर एक लास्ट क्वेश्चन रह गया है, नहीं अभी और भी क्वेश्चंस हैं। फिफ्टी, हाँ यहाँ पे है क्वेश्चंस, यहाँ पे सिक्सटी लग रहा है क्वेश्चन दिए हैं, मैंने मिस्टेक से फिफ्टी बोल दिए थे। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी से फिफ्टी टू तक निम्न आंकड़ों पर आधारित हैं। तो ये आंकड़े दिए हुए हैं, यहाँ दिया हुआ है किसी चर x का मान आ, का मापन 10 बजे से दस बज के बीस मिनट तक प्रत्येक मिनट के अंतराल के बाद किया गया तथा ये आंकड़े प्राप्त हुए। तो ये आंकड़े आप देख लीजिए। फिर दिया है एक्स का वह मान ज्ञात करिए जिसके ऊपर मापन की अवधि में 10 प्रतिशत समय के लिए x के मान है। तो x के मान है 10 प्रतिशत, तो इसमें जो हमारा आंसर बनेगा वो बन जाएगा बी वाला 68। X का वह मान ज्ञात करिए जिसके ऊपर मापन की अवधि में 90 प्रतिशत समय के लिए x के मान है। तो इसमें जो हमारा आंसर बन रहा है वो बन रहा है बी वाला 62। नेक्स्ट है x का वह मान ज्ञात करिए, हाँ x का वह मान ज्ञात करिए जिसके ऊपर माप की अवधि में 50 प्रतिशत समय के लिए x के मान है। तो x के जो मान है वो हो जाएगा 64, सी ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ये दृष्टिहीन विकलांग अभ्यर्थियों के लिए है, इसको हम छोड़ देते हैं, आगे चलते हैं। एक मिनट, ये क्वेश्चन है आपका 52 तक आएगा, 52 के बाद हमें सॉल्व करना है। हाँ, यहाँ से हमें सॉल्व करना है। कक्षा में प्रभावी अनुशासन के लिए अध्यापक को चाहिए, तो क्या करना चाहिए? उसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा उनसे नरमी के साथ दृढ़ता बर्ताव करें। डी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट होगा। फिर है प्रभावी शिक्षण सहायक सामग्री वह है जो, तो कौन सा प्रभावी होता है? आ, सभी ज्ञानेंद्रियों को सक्रिय करती हो, मतलब आँख से हम देख सके, सुन सके इत्यादि, सभी ज्ञानेंद्रियाँ इन्वॉल्व हो। फिर है छात्रों में वे अध्यापक लोकप्रिय होते हैं जो उनकी समस्याओं के समाधान में सहायक होते हैं। बी ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट होगा। एक प्रभावी कक्षा कक्ष के वातावरण का मूल तत्व है, तो क्या मूल तत्व होता है? होता है शिक्षक छात्रों की सजीव अंतःक्रिया, उनके बीच में वार्तालाप, अंतःक्रिया। आगे क्वेश्चन नंबर 57, यदि कक्षा के पहले दिन छात्र किसी अध्यापक को स्वयं का परिचय देने के लिए कहे तो अध्यापक को चाहिए कि, तो क्या करना चाहिए अध्यापक को? तो इसका जो आंसर बनेगा संक्षेप में अपने बारे में बताएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, नैतिक मूल्यों का प्रभाव मूल रूप, एक मिनट, नैतिक मूल्यों का प्रभावी रूप से विकास किया जा सकता है यदि अध्यापक स्वयं उन पर आचरण करे, यानी स्वयं आदर्श प्रस्तुत करेगा तो छात्र अपने आप ही उन नैतिक मूल्यों का पालन करेंगे। एक शोधार्थी के आवश्यक गुण होते हैं, तो कौन से आवश्यक गुण होते हैं? तो ये आवश्यक गुण हो जाएँगे इसका अवलोकन नहीं, इसमें इसमें उपयुक्त सभी ही हो जाएगा। स्वयं परि प्रश्न की प्रवृत्ति, अवलोकन एवं प्रमाण पर निर्भरता, ज्ञान का व्यवस्थीकरण अथवा सिद्धांतीकरण। तो इसमें सारे ही ऑप्शन होंगे, उपयुक्त सभी हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, इसमें शोध किया जाता है, तो शोध किया जाता है और इसमें हमें जो करना है उपयुक्त में से कौन से सही है उनका ही हमें चुनाव करना है। तो जिस इसमें सही है वो हो जाएगा डी वाला वन थ्री एंड फोर।
वन, थ्री एंड फोर, नए ज्ञान के सृजन के लिए, शोध उपाधि प्राप्त करने के लिए और विद्यमान ज्ञान के पुनर्व्याख्या के लिए। सिद्धांत विकसित न करने के लिए ये गलत होगा। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन बन रहा है वो डी वाला। तो यहाँ हमारे सभी क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं फ्रेंड्स। और सैटरडे है इसलिए जो लोग नहीं जानते हैं मैं बता दूं कि हर सैटरडे को मैं एक आपका यूजीसी का पेपर सॉल्व करवाती हूँ। और वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आसानी से आपको मोबाइल पर मिल सके। Okay friends, take care and bye bye.